आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आप सभी का हमारे YouTube चैनल JeevanKiDhaara पर बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज हम इस वीडियो में kartik maas mahatam का 18वां अध्याय सुनेंगे, जिसे सुनने सुनाने से कार्तिक के ठाकुर जी की कृपा से मनुष्य को कार्तिक स्नान करने जितना फल प्राप्त होता है। कथा महात्म सुनने के बाद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर व लाइक भी जरूर करें। वृंदा की भस्म से तुलसी तथा आंवले की उत्पत्ति। नारद जी बोले, हे राजन, वहां देवताओं द्वारा बोए हुए बीजों से तीन वनस्पति उत्पन्न हुई। ब्रह्मा की स्त्री के बीजों से धात्री यानी कि आंवला, लक्ष्मी के बीजों से मालती और गौरी के दिए हुए बीजों से तुलसी उत्पन्न हुई। ये ही क्रम अनुसार रजोगुण, सतोगुण और तमोगुण हुई। जब भगवान विष्णु ने विलास में स्त्री रूपी वनस्पति को वृंदा के रूप में देखा तो वे उठ बैठे। भगवान विष्णु ने उन्हें प्रीति पूर्वक निहारा और तुलसी तथा धात्री ने भी भगवान विष्णु की ओर प्रेम से देखा। जो बीज लक्ष्मी ने ईर्ष्या करके दिया था उससे उत्पन्न हुई स्त्री लक्ष्मी से ईर्ष्या करने लगी, अतः उसका अति निंदित बर्बरी नाम रखा। धात्री और तुलसी विष्णु को प्रीति देने के कारण प्रीति बढ़ाने वाली हुई। जब भगवान विष्णु उस दुख को भूल गए तब देवताओं ने उन्हें प्रणाम किया। देवों द्वारा स्तुति करने पर भगवान विष्णु उन दोनों को संग लेकर बैकुंठ को चले गए। इसलिए कार्तिक के व्रत में तुलसी के वृक्ष के पास विष्णु का पूजन होता है। यही कारण है कि तुलसी विष्णु में प्रीति बढ़ाने वाली बनी। तुलसी का वन सब पापों को हरने वाला है। वह घर तीर्थ स्वरूप है जिस घर में तुलसी होती है। जो कोई इसको घर में लगाते हैं वहां यमदूत नहीं आते और वे यमराज का दर्शन भी नहीं करते।
नर्मदा नदी का दर्शन, गंगा स्नान और तुलसी वन का संसर्ग, ये तीनों समान फलदायक हैं। तुलसी के लगाने, पालने, जल देने तथा दर्शन और स्पर्श से मनुष्यों के वाणी, मन और शरीर से उत्पन्न हुए पाप भस्म हो जाते हैं। जो तुलसी की मंजरियों से भगवान विष्णु का पूजन करता है, वह गर्भ में नहीं आता, निसंदेह मुक्ति को पा जाता है। पुष्कर जैसे तीर्थ, गंगा जैसी नदी, वासुदेव जैसे देवता, ये सब तुलसी में रहते हैं। तुलसी की मूल रज किसी भी अंग पर लगाकर प्राणों को छोड़ने वाला सैकड़ों पापों से युक्त होने पर भी यमराज को नहीं देखता। हे राजन, वह विष्णु के समीप रहता है, यह सत्य है। तुलसी लकड़ी के चंदन को धारण करने वाले व्यक्ति के शरीर को भी पाप स्पर्श नहीं करता। हे राजन, जहाँ तुलसी के वृक्ष की छाया हो, वहाँ श्राद्ध करना अक्षय फल को देने वाला है, अतः वहीं पिंड दान देना चाहिए। हे राजन, आंवले की छाया में जो पिंड दान करता है, उसके नरक में पड़े हुए पितृ भी तृप्त हो जाते हैं। जो माथे में, हाथों में, देह में आंवले को धारण करता है, वह विष्णु स्वरूप हो जाता है। आंवले का फल, तुलसी और द्वारिका की रज, ये जिसके शरीर पर सदा रहती है, वह मनुष्य जीवन मुक्त हो जाता है। जो आंवले तथा तुलसी दल मिले जल से स्नान करता है, उसको गंगा स्नान का फल मिलता है। जो मनुष्य आंवले के पत्ते या फलों से पूजन करता है, उसे स्वर्ण में मणि और रत्नों के पूजन करने का फल प्राप्त होता है। तीर्थ, मुनि, देवता, यज्ञ आदि कार्तिक के महीने में तुला राशि के सूर्य होने पर आंवले के वृक्ष में रहते हैं। जो मनुष्य द्वादशी को तुलसी और कार्तिक में आंवले को तोड़ता है, वह निंदित नरक को प्राप्त करता है। जो kartik maas में आंवले की छाया में बैठकर अन्न का भोजन करता है, उसका एक वर्ष का पाप नष्ट हो जाता है। और जो आंवले के वृक्ष के नीचे भगवान का पूजन करता है, उसे सब क्षेत्रों में विष्णु के पूजन का फल मिलता है। विष्णु की महिमा की भांति धात्री और तुलसी के महत्तम को चतुर्मुख ब्रह्मा भी नहीं कह सकते। धात्री और तुलसी की उत्पत्ति की कथा को जो भक्ति से सुनते और सुनाते हैं, वह निष्पाप हो अपने पूर्वजों सहित विमान में बैठकर स्वर्ग को प्राप्त करते हैं।
इति kartikmahatam 18वां अध्याय समाप्त। बोलो विष्णु भगवान की जय। बंधु, भगवान श्री हरि की कृपा आप व आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।